तो यहाँ पर अभी हमने देखा कि इसको हमने यहाँ पे इसके साथ ये सिर्फ हमने जो आइकन यूज़ करने हैं उसके लिए कनेक्ट किया है, और ये काम भी लिंक जब करेगा जब इंटरनेट कनेक्ट होगा और इस पेज को आप खोलेंगे तो ये जो आप अपनी वेबसाइट के ऊपर लिंक देख रहे हैं, ये वाले जो आइकन्स देख रहे हैं, ये आइकन बेसिकली इस वेबसाइट से क्या कर लेगा, वो लिंक करके ले लेगा फिलहाल सी डी एन नेटवर्क से, ठीक है। तो अब आते हैं आगे। अच्छा, ये कोड आपने याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ आपने कॉपी करके पेस्ट करना है और कुछ नहीं करना है। अब आते हैं हम अपने असल कोड की तरफ। सबसे बॉडी के बाद आपने एक एलिमेंट बनाना है हेडर का, ठीक है। हेडर के एलिमेंट के अंदर हमने एक बनाया नेव का एलिमेंट। नेव के एलिमेंट के अंदर, मतलब ये नेव का एलिमेंट यहाँ से लेके यहाँ तक का नेव का एलिमेंट है, उसके अंदर ये सारे ब्लॉक बनेंगे। नेव के एलिमेंट के अंदर सबसे पहला ब्लॉक जो बनाना है वो ये वाला है। आप देखेंगे जितने भी ब्लॉक बने हुए हैं ये ऐसे बने हुए हैं, एक इनका आउटर ब्लॉक होगा, एक उनका इनर ब्लॉक होगा, ठीक है। पहले हमने इसका बनाया है आउटर ब्लॉक, यानी कि इसकी जो टेक्निक है, जितने सेगमेंट बनाए इन सबके पहले एक आउटर ब्लॉक है और एक उनका इनर ब्लॉक है। तो यहाँ पर देखें लोगो लगाने के लिए, इसको हम कहते हैं ब्रांड लोगो। तो ब्रांड लोगो लगाने के लिए हमने पहले एक इसका आउटर डिव बनाया है और अंदर लोगो लगाने के लिए एक और डिव बनाया है, ठीक है। अब जब ये वाला लोगो क्लास जब हम यूज़ करेंगे तो यहाँ पर ये जो नेव डैश लोगो की हमने क्लास बनाई है और बॉर्डर की क्लास बनाई है और लोगो की क्लास बनाई है, ये क्या काम कर रही है इसको भी हम स्टडी करते हैं। उससे पहले नेव बार की जो क्लास बनाई है ये क्या काम करेगी। देखिए नेव बार की क्लास जो हमने डिफाइन की है ना, उसका सिंपल काम है कि उसकी हाइट डिफाइन की है, उसका बैकग्राउंड कलर डिफाइन किया है, उसका फॉन्ट का कलर डिफाइन किया है और उसको तीन चीज़ें फ्लैक्स बॉक्स वाली हमने अप्लाई की हैं। और ये सब आपको समझ में आनी चाहिए कि डिस्प्ले फ्लैक्स से क्या होगा कि इसके अंदर जितने भी ब्लॉक लेवल एलिमेंट होंगे वो एक के नीचे एक नज़र नहीं आएंगे, बल्कि क्या होगा, एक साथ सारे नज़र आएंगे। तो देखिए आपके सामने नज़र आ रहे हैं ये एक दो तीन चार पाँच छः सारे नज़र आ रहे हैं। और अगर आप यहाँ पर यहाँ पर देखें अगर आप, तो हमने डिस्प्ले फ्लेक्स कर रखा। अगर मैं डिस्प्ले फ्लेक्स हटा दूंगा तो फिर ये फ्लेक्सिबिलिटी जो इसके अंदर इस तरह से अरेंज किया है ये ख़त्म हो जाएगी इसके अंदर से। दूसरा अलाइन आइटम्स की प्रॉपर्टी क्या करेगी, डिस्प्ले फ्लेक्स के बाद ये प्रॉपर्टी अप्लाई होगी कि जितने भी इसके अंदर कंटेनर बनेंगे, मैं कंटेनर कह रहा हूँ, इन सबको एक एक कंटेनर कह रहा हूँ, और ये हमारा मेन कंटेनर है डिव, तो ये कंटेनर जितने भी बनेंगे वो टॉप और बॉटम से सेंटर में नजर आएंगे। तो नीचे और ऊपर से जो इनका स्पेस का मामला होगा सेंटर होगा। फिर justify content space evenly property क्या करेगी, जितने कंटेनर ये बने हैं इन सबको डिस्ट्रीब्यूट जब करेगा तो वो इनके स्पेस को बीच के इक्वल इक्वल डिवाइड करेगा। इससे ये बिल्कुल आपको अरेंज्ड नज़र आएंगे, किसी में भी स्पेस कम ज़्यादा नहीं होगा, बल्कि एक ही स्पेस के ऊपर ये सारे नज़र आ रहे होंगे, ठीक है।
उसके बाद ये हमारी काम कर रही है नेव बार, तो ये नेव बार के ऊपर नेव एलिमेंट पे नेव बार की क्लास आपने अप्लाई कर देनी है, क्योंकि ये आपका मेन कंटेनर है जिसके अंदर ये सारे कंटेनर आएंगे। अब आते हैं पहले वाले कंटेनर के अंदर जो नेव बार के इनसाइड बन रहा है लोगो वाला। लोगो वाले कंटेनर में एक डिव बनाना है और हमने एक क्लास बना ली नेव डैश लोगो। अच्छा, ये क्लासेस मैंने अपने हिसाब से बनाई हैं। अगर आपको लगता है कि मैं क्लास, आप इसका नाम कोई और बेहतर तरीके से दे सकते हैं तो आप वो नाम भी दे सकते हैं। लेट सपोज आप इसका नाम नेव बार नहीं देते, आप इसका नाम एन दे दें, आप इसका नाम नेविगेशन दे दें। मैंने इसका नाम नेव डैश लोगो रखा हुआ है, आप इसका नाम रख दें मेन लोगो और सब लोगो, ऐसे भी रख सकते हैं, ठीक है ना। मेन लोगो कंटेनर रख लें और सब लोगो कंटेनर रख लें। फिर जैसा नाम आप रखेंगे वही सीएसएस में डिफाइन करना होगा। ऐसा नहीं हो कि यहाँ पे नाम कुछ और रखा है और यहाँ पे कुछ और नाम रखा है तो फिर वो आपस में कनेक्ट नहीं होंगे। मतलब अगर जब मैं आपको कोड सेंड करूँ तो या तो आप वही कोड लिखें जैसा मैंने बताया है, या आप अपने तरफ से चेंज कर रहे हैं तो सीएसएस में भी जाके वो आपको चेंज करना होगा। तो देखिए यहाँ पे हमने दो क्लासेस बनाई है। एक बनाई है नेव डैश लोगो की क्लास, जिसमें हमने उसके कंटेनर का बताया है हाइट और विड्थ। तो देखिए इसकी हाइट हमने बताई है 50 पिक्सल और इसकी विड्थ बताई है 100 पिक्सल। तो मतलब ये वाला जो कंटेनर है हमारा ये 50 पिक्सल ऐसे है, 100 पिक्सल ऐसे है, ठीक है। और फिर हमने क्या किया, लोगो, लोगो जो है कंटेनर ये इसके इनसाइड कंटेनर है, यानी कि ये इसका आउटर पार्ट है, ये इसका इनर पार्ट है। इसके अंदर लोगो क्लास लगाई है, उस क्लास के अंदर हमने लगाया है बैकग्राउंड डैश इमेज प्रॉपर्टी का। और आपको तो पता है बैकग्राउंड डैश इमेज प्रॉपर्टी का काम क्या है, कोई भी इमेज उस कंटेनर पे अप्लाई कर देना। लेकिन यहाँ पे एक नई प्रॉपर्टी आपको सीखने को मिलेगी जिसका नाम है बैकग्राउंड डैश साइज। होता यूं है कि अगर आपका कंटेनर की विड्थ और हाइट कम है, मतलब जैसे हमारे कंटेनर की विड्थ और हाइट कम है, इसकी 100% है और उसकी 50 पिक्सल है, और जबकि अगर इस इमेज की बात की जाए जो हमारे इस फोल्डर में सेव है, इसकी विड्थ और हाइट देखी जाए तो इसकी काफ़ी ज़्यादा है। देख रहे हैं, ये इसलिए कि इसकी रेजोल्यूशन अच्छी रखने के लिए विड्थ हाइट बढ़ानी पड़ती है। मिनिमम रेजोल्यूशन पे जब आप इसको सेव करेंगे तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए आपको इसको मैक्सिमम रेजोल्यूशन पे सेव करना है ताकि जब आपका लोगो वेबसाइट पर लगे तो वो प्रॉपरली शार्प और ब्राइट नजर आए। तो देखें अब इसको कैसे फिक्स करेंगे इस छोटे कंटेनर के अंदर, तो उसके लिए ये प्रॉपर्टी यूज होती है border dash size slash cover colon cover. ये क्या करेगी, अगर उसका कंटेनर का साइज छोटा है और इमेज बड़ा है तो ये इसको उसके अंदर ऑटो एडजस्ट कर देगा इस तरीके से, यानी कि उसके साइज के अंदर ही एडजस्ट कर देगा इमेज को। तो ये एक प्रॉपर्टी आपके लिए सीखने वाली है। अच्छा, तो ये देखें फिर आपका इस कंटेनर में लग जाएगा लोगो, यानी कि इस कंटेनर के अंदर ये इमेज आ गया और ये आउटर पार्ट आ गया। अब आप एक बार ऑब्जर्व करें कि मैं जब इस पर एरो लेके जा रहा हूँ तो ये इस पर बॉर्डर एक्टिवेट हो जाते हैं और यहाँ से हम हटा देते हैं। तो ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि हमने एक और क्लास बनाई है बॉर्डर।
बॉर्डर की क्लास में हमने बॉर्डर बताया 1.5 पिक्सल का सॉलिड टाइप है उसकी ट्रांसपेरेंट। अब आप सोचें कि जब बॉर्डर हम लगा रहे हैं, बॉर्डर तो अप्लाई हो रहा है लेकिन कलर उसका ट्रांसपेरेंट है। ट्रांसपेरेंट मीन्स मतलब नो कलर, तो वो बॉर्डर दिखाई नहीं देगा। तो देखें हम एक एलिमेंट पे एक तो क्लास लगा रहे हैं नेव डैश लोगो और साथ साथ उस पर एक और क्लास लगा रहे हैं कौन सी, बॉर्डर, लेकिन बॉर्डर तो अपीयर ही नहीं हो रहा। आप ये देखें क्या बॉर्डर अपीयर हो रहा है अभी? नहीं हो रहा है बॉर्डर, लेकिन वो ट्रांसपेरेंट है। तो हमने इस पर एक टेक्निक इस्तेमाल की है कि उस बॉर्डर को हम इस पर कलर कब भरें कि जब उसके ऊपर हमारा माउस जाए, यानी कि शीडो एलिमेंट की बात हो रही है। शीडो एलिमेंट की अगर हम बात करें तो फिर हमने यहाँ पे लिखा है कि अगर बॉर्डर की क्लास के ऊपर मेरा होवर करूँ, मतलब शीडो एलिमेंट होवर यूज़ किया, तो जब मेरा माउस जाए तो फिर वही कोड हमने दोबारा लिखा है, लेकिन इसमें कलर कौन सा दे दिया है, वाइट। तो वैसे तो बॉर्डर वहाँ मौजूद है, नज़र नहीं आएगा, लेकिन आप जब उसके ऊपर माउस लेके जाएंगे तो वो बॉर्डर में वाइट कलर भर जाएगा और वाइट कलर भरने के बाद वो ऐसे जाहिर होगा। ये काम हमने सब पर ही तकरीबन किया है, तो इस क्लास को हम आगे बार बार यूज़ करते रहेंगे, तो आपने जहन में रखना है। तो उसके बाद ये पहला कंटेनर कंप्लीट हो गया और अब चलते हैं दूसरे कंटेनर में। दूसरे कंटेनर में हमने दो क्लासेस बनाई है, एड फर्स्ट और एक बनाई है add second. Add first class में हमने सिर्फ दो चीज़ों को डिफाइन किया है, फॉन्ट का कलर, फॉन्ट का साइज और मार्जिन लेफ्ट, और इसके अंदर फॉन्ट साइज और मार्जिन लेफ्ट बयान किया है। अब ये दो क्यों किए, एड फर्स्ट और सेकंड? अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पर ये डेटा आपको ऊपर नीचे दिखाना है। अब जब ऊपर नीचे दिखाएंगे तो आपको दो ब्लॉक लेवल एलिमेंट लेने हैं और दो ब्लॉक लेवल एलिमेंट लेने हैं तो दोनों पे अलग अलग क्लासेस अप्लाई करेंगे। जैसे सपोज टू बी अगर हम यहाँ पर जाएं और यहाँ पर जाके दूसरे कंटेनर में आए तो ये हमने एक मैन डिव बनाया। मैन डिव पर हमने कुछ भी नहीं किया, बॉर्डर की क्लास लगा दी जो कि ट्रांसपेरेंट बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। फिर उसके अंदर एक पैराग्राफ बनाया, उस पैराग्राफ में एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है तो वो इसके नीचे नजर आएगा और उसमें हमने लिख दिया डिलीवर टू। लेकिन डिलीवर टू तो इसके यहाँ से नजर आना चाहिए था, फिर ये इतना आगे क्यों होकर नजर आ रहा है? वो इसलिए कि हमने इसमें एड फर्स्ट की क्लास डाल दी। एड फर्स्ट की क्लास ने क्या किया, इसका फॉन्ट साइज 0.75 पे कर दिया और लेफ्ट मार्जिन इसका कितना कर दिया, 15 पिक्सल कर दिया from its border, from its border 15 pixel कर दिया, इसलिए ये आगे चला गया। इसी तरीके से फिर हमने क्या किया, एक और डिव बनाया अंदर, यानी कि अब दूसरा एलिमेंट बनाया ब्लॉक लेवल का और उस डिव को यहाँ क्लोज कर दिया। उसके अंदर हमने दो एलिमेंट यूज किए, एक तो आई जो कि इनलाइन एलिमेंट है और दूसरा पैराग्राफ जो कि ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। लेकिन जब इनलाइन एलिमेंट के नीचे ब्लॉक लेवल एलिमेंट आएगा तो वो इसके नीचे चला जाएगा। लेकिन ये जो कोड आप देख रहे हैं ये कोड बेसिकली एक आइकन का है, जिस आइकन का हमने CDN पर लिंक लिया है। ये आइकन कौन सा है, ये जो लोकेशन का आइकन है। यहाँ पर हमने F A solid F A location dash dot जैसे ये लिखेंगे और हमारा लिंक ऊपर लगा हुआ है और इंटरनेट कनेक्ट है तो ये आइकन यहाँ अपीयर हो जाएगा। अब फर्दर मोर इस आइकन के नीचे हमने जो पैराग्राफ लिया उस पर एट सेकंड लिखा है। एट सेकंड के ऊपर हमने सिर्फ दो प्रॉपर्टीज लगाई हैं, एक तो फॉन्ट साइज को थोड़ा बड़ा रखा है पिछले वाले के और इसका मार्जिन लेफ्ट जो है थ्री पिक्सल रखा है। तो ये थ्री पिक्सल लेफ्ट तीन पिक्सल आगे आएगा और ये जो इसका फॉन्ट साइज है डिलीवर टू से थोड़ा बड़ा नजर आएगा। और इससे पहले इससे पहले यहाँ पर जो हमारा ये लगा हुआ है आई, ये जो आई है ये यहाँ पर अपना आइकन शो करेगा, जो वो लोकेशन का आइकन आ रहा है, ठीक है। बस इसकी यही प्रॉपर्टी है, ये हमने यहाँ पे लगाया हुआ है। फिर हमने आगे जाके एट डैश आइकन की क्लास बनाई है। अब ये एट डैश आइकन की क्लास जो हमने बनाई है, अगर आप देखें तो हमने इसको कहाँ यूज़ किया है, एट डैश आइकन को मेन डिव में यूज़ किया है। क्यों यूज़ किया है, देखिए अगर ये एक आइकन दिखाएगा और पैराग्राफ एक ब्लॉक लेवल एलिमेंट है तो आइकन ऊपर आएगा, पैराग्राफ उसके नीचे आएगा। लेकिन यहाँ पर तो आइकन और पैराग्राफ टेक्स्ट पाकिस्तान दोनों साथ आ रहे हैं। वो इसलिए आ रहे हैं कि इनको मेन कंटेनर जिसमें डाला है उसमें हमने वही काम किया है जो ऊपर नेव बार में किया था। डिस्प्ले को क्या कर दिया है, फ्लैक्स, और अलाइन आइटम को क्या कर दिया है हमने, सेंटर। मतलब दोनों साथ हो गए, ब्लॉक लेवल है ना दोनों, पैराग्राफ और आ, आई जो है वो इनलाइन है, वो पैराग्राफ दोनों साथ हो गए, और टॉप और बॉटम से अपने कंटेनर में सेंटर में नजर आएंगे। तो इस वजह से ये इस तरह से नजर आ रहे हैं। ये हमारा हो गया दूसरा ब्लॉक। अब आते हैं तीसरे ब्लॉक की तरफ। इस ब्लॉक में हमने पहले एच टी एम एल का कोड किया है जिसमें हमने एक मैन डिव बनाया है। इसमें थोड़ा कोड ज़्यादा दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पर हमने एक मैन डिव बनाया है ये वाला, और ये डिव हमने यहाँ पे क्लोज किया है, ये इसका आउटर पार्ट है, ठीक है। और इसमें हमने नेव सर्च की क्लास बनाई है। नेव डैश सर्च की क्लास में हमने क्या लिखा है, वही लिखा है, क्योंकि ये मेन कंटेनर है। डिस्प्ले फ्लैक्स कर दो, जस्टिफाई कंटेंट के इसके अंदर जो कंटेंट नजर आ रहे हैं उनके अंदर स्पेस को इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करो, हाइट इसकी 40 पिक्सल रखो और बैकग्राउंड कलर इसके अंदर से पिंक कर दो, वाई विड्थ इसकी टोटल 580 पिक्सल रखो और बॉर्डर का रेडियस चारों तरफ से 4 पिक्सल का रखो। तो इसके इस नतीजे में ये इतना बड़ा एक ब्लॉक बनेगा। अब इस ब्लॉक के अंदर तीन कंटेनर हैं, पहला सेलेक्ट का कंटेनर, दूसरा इनपुट का कंटेनर, तीसरा सर्च वाले आइकन का कंटेनर। अब जैसे ही हम इन आइकन्स के कंटेनर को जानते हैं तो पहले एच टी एम एल पढ़ लें। तो पहला कंटेनर इसका है सेलेक्ट क्लास, इसमें हमने सर्च सेलेक्ट के ऊपर एक क्लास बनाई है जो कि अप्लाई होगी सेलेक्ट पर, यानी कि इस कॉम्बो बॉक्स के ऊपर। कैसे, उसमें वैल्यूज़ में जितने भी कंट्रीज हैं आप जितने चाहें ज़्यादा ऐड करा सकते हैं, और सेलेक्ट को यहाँ बंद कर दिया। अब क्योंकि डिस्प्ले इसका फ्लैक्स है तो ये सेलेक्ट के बराबर में नज़र आएगा आपको इनपुट दूसरा वाला एलिमेंट, उसके अंदर प्लेस होल्डर में सर्च अमेजॉन लिख दिया, इसलिए ये लिखा हुआ ही नजर आ रहा है, और क्लास इसके अंदर सर्च इनपुट की यूज़ की है। अब इस पर क्या किया है वो भी देख लेते हैं चल के। डिव के अंदर इसके बाद तीसरा एलिमेंट के लिए हमने डिव एक और बनाया जिसकी वजह से डिव क्लास उसमें सर्च आइकन की यूज़ की है और उसमें ये आइकन लगाया है, ये एफ है, सॉलिड एफ है, ये आइकन का कोड है, ये बना बनाया कोड हमें उस वेबसाइट पर मिलेगा जिसका हमने सी डी एन लिया है, वहाँ से ये आइकन का कोड लगाया तो ये आइकन उस पर बना हुआ आ जाएगा। अब ये देखें जो ये तीन क्लासेस हमने बनाई हैं, सर्च सेलेक्ट सॉरी हाँ सर्च सेलेक्ट, और उसके साथ हमने बना sorry nav search, search select, और उसके बाद कौन सी बनाई है सर्च इनपुट, और उसके बाद कौन सी बनाई है, बस ये तीन क्लासेस बनाई है हमने।
सर्च आइकन, ठीक है। तो ये तीनों क्लासेस जो हैं कर क्या रही हैं भाई, देखें इसको भी फ्लेक्स करके सीधा किया, इसको क्या किया, इसका सिर्फ फॉन्ट साइज बताया होगा। तो आइए देखते हैं कि सर्च सेलेक्ट में हमने क्या किया। उसमें हमने एक बैकग्राउंड कलर बताया ग्रे कलर का, विड्थ बताइए 50 पिक्सल, ये विड्थ आ गई, ये बैकग्राउंड कलर आ गया। टेक्स्ट अलाइन किया सेंटर, इसको लेफ्ट राइट से, और बॉर्डर टॉप लेफ्ट रेडियस इसका, यानी कि यहाँ से इसको थोड़ा गोल किया है, और राइट रेडियस को भी यहाँ से गोल किया है, और बॉटम रेडियस को लेफ्ट वाले को, और बॉर्डर को नन कर दिया, यानी कि उसका खुद का बॉर्डर हमने खत्म कर दिया है, बस इसको थोड़ा कोनों को गोल कर दिया है, थोड़े गोल नजर आए कोने, ये इस पर लगाया है। तो इसका कंटेनर आपको ऐसा नजर आएगा और बाकी अंदर डेटा जितना डालोगे वो नजर आएगा। फिर आते हैं इनपुट के ऊपर। इनपुट को कैसे किया है, इनपुट के अंदर हमने लिखा है सर्च इनपुट। तो इस क्लास को हमने क्या डिक्लेयर किया है भाई, इसमें भी यही किया है, विड्थ बताइए इसकी, तो इसकी विड्थ बताइए पहले भाई, इसकी विड्थ 500 होगी, और उसके बाद फॉन्ट साइज वन एम कर दिया और बॉर्डर इसके भी खत्म कर दिए हैं। फिर तीसरा कंटेनर ये वाला सर्च आइकन, सर्च आइकन को हमने यहाँ पे डिव पे लगाया है इस पे, और इसमें सर्च आइकन की क्लास में क्या था वही बताया होगा जो उसमें बताया, विड्थ बताइए 45 पिक्सल, इसको भी डिस्प्ले फ्लेक्स कर दिया क्योंकि इसके अंदर एक आइकन आएगा और एक टेक्स्ट आएगा। जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर दिया, लेफ्ट राइट से सेंटर, टॉप बॉटम से सेंटर, फॉन्ट साइज 1.2 REM कर दिया इसका, बैकग्राउंड कलर पे ये कलर डाल दिया, और इसका राइट वाला बॉटम और राइट वाला बॉटम और टॉप दोनों के बॉर्डर के रेडियस को गोल कर दिया है, और बॉर्डर इसका भी नन कर दिया, और फॉन्ट का कलर इसका ब्लैक कर रखा है, यानी कि आइकन ब्लैक कलर का नजर आ रहा है इस वजह से। और इस क्लास को डाला है इसके कंटेनर में। देखिए एक ही किस्म की टेक्निक है और उसी टेक्निक को यूज़ करते हुए ये आगे कंटेनर के अंदर डेटा दिखाता जा रहा है। पहले मेन कंटेनर को फ्लेक्स किया तो सारे साथ आ गए, फिर हर कंटेनर के अंदर फ्लेक्स करता जा रहा है तो वो सारे सीधे सीधे होते जा रहे हैं, पैरेलल नजर आ रहे हैं। अब आते हैं इस कंटेनर के ऊपर। ये और ये दोनों कंटेनर एक ही तरह से डिजाइन किए गए हैं। पहले एच टी एम एल का कोड देख लें इसका आप। पहला एच टी एम एल के कोड में इसमें क्या किया, एक डिव बनाया, उसकी डिव की क्लास पे सिर्फ बॉर्डर लगाया ताकि बॉर्डर आ जाए ट्रांसपेरेंट। फिर एक पैराग्राफ बनाया और उसके अंदर स्पैन यूज किया है। पैराग्राफ ब्लॉक लेवल एलिमेंट है लेकिन स्पैन इनलाइन एलिमेंट है। फिर पैराग्राफ के नीचे दूसरा पैराग्राफ लगाया और उसमें एक और क्लास यूज की नेव सेकंड, और उसमें ये लिखा है, मतलब दो पैराग्राफ हैं, इसके अंदर स्पैन है उसमें स्पैन नहीं है। स्पैन क्यों लगाया अभी इसको भी डिक्लेयर करते हैं। देखें इसमें इसने बॉर्डर की क्लास ये तो समझ में आ रहा है, ऊपर बनाया। ये क्या किया नेव डैश सेकंड में, क्या लगता है आपको क्या किया होगा? चले मैं आपको दिखाता हूँ। Nav second class account and list पे लगाया और हेलो साइन इन पे स्पैन लगाया। क्या किया होगा दोनों में? अरे सामने नजर आ रहा है, इसका फॉन्ट साइज कम कर दिया, इसका फॉन्ट साइज बढ़ा दिया और इसका बोल्ड कर दिया, बस यही किया। तो इसको सी एस एस की क्लास में कैसे डिफाइन किया होगा? तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए नीचे आएंगे, यहाँ पे हमने एक स्पेन का एलिमेंट लगाया है और स्पेन में फॉन्ट साइज 0.7 REM कर दिया है। तो इसका फॉन्ट साइज देखिए स्पेन वाले का कम हो गया, और फिर नीचे नेव सेकंड में लगा के फॉन्ट साइज 0.85 कर दिया, थोड़ा बड़ा कर दिया और उसका वेट बढ़ा दिया, मतलब बोल्ड करके उसको नीचे दिखा दिया। बस यही किया हुआ और क्या किया हुआ।
सेम ही प्रोसेस अप्लाई किया है इसने नेव डैश कार्ड वाली क्लास पे, यानी कि इस वाले के पे। इस पर अलग से कोई सीएसएस का कोड नहीं किया, वही एक डिव बनाया है, एक पैराग्राफ बनाया है, उसमें स्पैन रखा है, उसमें रिटर्न्स लिख दिया और दूसरे पैराग्राफ में एंड ऑर्डर्स लिख दिया। उस पर सिर्फ बॉर्डर की क्लास लगाई, इस पर नेव डैश सेकंड की क्लास लगाई, तो देखो ऊपर वाला छोटा और नीचे वाला बड़ा नजर आ रहा है आपको, और कोई इसमें यूज़ नहीं किया। तो देखो ऐसे कैसे शो करना है, ये ट्रिक आपको यहाँ पे समझ में आ रही है। तीसरे में ये कार्ड की जो फोटो देख रहे हैं आप आइकन, ये भी आपने वो फॉन्ट एसम डॉट कॉम से लिया है, उसका भी कोड है और वो लिंक से कनेक्टेड है। तो इसका कोड कैसे किया होगा, देखिए बिल्कुल सिंपल है कि यहाँ पे एक बनाया होगा, इसको डिस्प्ले फ्लेक्स किया होगा, इसको एक अलग पैराग्राफ पे फ्लेक्स करके बोल्ड कर दिया होगा, यहाँ पे एक लगा दिया होगा और ये आइकन को थोड़ा बड़ा करके दिखा दिया होगा। तो आ जाए अब यहाँ पे देखते हैं। तो पहले हमने एक डिव बनाया है, डिव के अंदर एक आई लगाया है, आई फॉर आइकन लग गया, आइकन का कोड यहाँ पे लगा दिया, वो अपनी वेबसाइट से ले आएगा। अच्छा इसमें परेशान नहीं होना, अगर आप आइकन का कोड सही लिख रहे हैं और ऊपर लिंक नहीं है तो आइकन नहीं आएगा। अगर आप आइकन का कोड सही लिख रहे हैं और ऊपर लिंक भी लगाया हुआ है और आपने घर पे टेस्ट भी किया, इंटरनेट चला के आ रहा है, और यहाँ आके आपके पास इंटरनेट का कनेक्शन नहीं था और फिर आप कर रहे हैं कोड, तो भी आइकन नहीं आएगा। तो आइकन जब आएगा जब उसकी वेबसाइट से इंटरनेट से वो कनेक्ट होगा। हालांकि इसमें कुछ एमबीज भी यूज़ नहीं करेगा, वो एक बाइट दो बाइट यूज़ करेगा, लेकिन कनेक्टिविटी होना लाजमी है। सिर्फ इतना कि पेज खुले, वेबसाइट पर जाए, लिंक कनेक्ट करे, आइकन दिखाए, बस डिस्कनेक्ट कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या किया इसने, आइकन इधर लग जाएगा और आइकन के बराबर में कार्ट लिखा हुआ आ गया, और यहाँ पे एक क्लास यूज़ कर ली नेव डैश कार्ट और उसके साथ बॉर्डर लगा दिया। बॉर्डर तकरीबन तमाम एलिमेंट में यूज़ हो रहा है। नेव डैश कार्ट में क्या किया, नेव डैश कार्ट में इसने इसका फॉन्ट साइज कितना कर दिया 0.85 और फॉन्ट साइज कितना कर दिया 700, वेट थोड़ा बोल्ड कर दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो यही सेटिंग यहाँ थी, देख रहे हैं, देख बात समझने की कोशिश कीजिएगा, 0.85 यहाँ किया 700 और यहाँ पर भी सेम डाल रखा है। तो हमें ये क्लास बनाने की भी ज़रूरत नहीं थी, ये तो इसलिए बना ली कि समझने के लिए। अगर हम इसी क्लास को नेव डैश सेकंड क्लास को उठा के अगर यहाँ लिख देते तो भी हमारा वही काम होता जो अभी हो रहा है, क्योंकि सेम प्रॉपर्टीज़ के साथ थी। तो ये कार्ट और ये इस तरह, और यहाँ पर हमारा नेविगेशन एंड हो जाएगा। तो यहाँ पर जब नेविगेशन एंड हो जाएगा तो आपका भी ये कोड जो है पूरा नेविगेशन क्रिएट हो जाएगा और ये आपको इस तरह से दिखाई देगा, पूरा नेविगेशन ऐसा दिखाई देगा आपको। समझ में आई बात? इस तरह से आप इस तरह का नेविगेशन जो थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, लेकिन एक ही साइंस के ज़रिए इसको बनाए, जितने ब्लॉक इसके अंदर डाले गए हैं एक ही साइंस के ज़रिए डाले गए हैं, ठीक है। आपने इसके कोड को मैं आपको सेंड कर रहा हूँ, आपने इसके कोड को रीड करना है, देख के करना है, देख के करने के बाद फिर आपने इसको बगैर देखे अप्लाई करना है एक बार। जब एक दफ़ा बगैर देखे अप्लाई कर देंगे तो यहाँ बैठ के भी आप टेस्ट ईजीली कर लेंगे, ठीक है।